आज हम चने दाल की रेसिपी देखेंगे। एक कटोरी चना दाल ली है और आधे कटोरी से भी कम हमने तुअर दाल ली है। यहाँ इसमें कुछ सब्ज़ियाँ डलेंगी, इसमें लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, टमाटर और प्याज है। साथ ही इसमें हम सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। हल्दी, मिर्च, धनिया और चने की दाल में हम गरम मसाला भी ऐड करेंगे। बघार निकालने के लिए हमारे पास है जीरा और हींग। और यहाँ हमने थोड़ा हरा धनिया लिया है जो बनने के बाद दाल में हम डालेंगे। इन सारे ही सब्जियों को हम कट कर लेंगे। और यहाँ साथ में हमने एक चीज़ और है, वो है हरे धनिए के डंठल जो सॉफ्ट रहते हैं ना, उनको काट के हमने रख लिया है। तुअर दाल और चना दाल दोनों ही खून की कमी को दूर करती हैं। तुअर दाल जिसे arhar dal भी कहते हैं, सूजन के लिए बहुत गुणकारी होती है। यहाँ तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब हम इसमें हींग और जीरे डाल देंगे। चना दाल डायबिटीज़ के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद, शरीर की कोशिकाओं को मजबूत करती है, इनकी कमी और हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाती है चना दाल। ये हमने प्याज डाल दिया और साथ में ही नमक ऐड किया है। प्याज जब तक हल्की सी पिंक ना हो जाए तब तक हमें भूनना है। ये भुन चुकी है, अब हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे। तुअर दाल खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। तुअर दाल हमारे दिल को स्वस्थ रखती है। चना दाल पीलिया जैसी बीमारी में भी फ़ायदेमंद होती है। ये शरीर की कोशिकाओं को मजबूत करती है। अब इसमें हमने अदरक मिला दिया है। इन्हें एकदम मध्यम आंच पर ही हमें भूनना है। और जब ये भुन जाएगी तो तब हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। 100 ग्राम चना दाल में लगभग तैंतीस हज़ार कैलोरी, 11 ग्राम फाइबर होता है और प्रोटीन होता है। ये हमने हरी मिर्च ऐड की और साथ में ही अब हम टमाटर डाल देंगे और मिला लेंगे। टमाटर को हम ना एकदम सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। चना दाल को हम बहुत सारी सब्जियों के साथ भी बना सकते हैं। चना और राहर दाल का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है। हाँ, आप इसे मूंग दाल के साथ भी बना सकते हैं। तो मुझे तो ये दोनों ही अच्छी लगती हैं। अब साथ में हम ये हरे धनिए के डंठल डाल देंगे और इसे भूनने के बाद हम इसमें हम इसमें सूखे मसाले सारे ऐड करेंगे। लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और साथ में ही गरम मसाला। अब इन्हें भून लेंगे। अब हम इसमें दालों को मिला लेंगे जो हमने पहले धोकर रखी हुई थी। और दाल में मैं थोड़ा सा कुनकुना पानी ऐड करूँगी। तो चलिए अब हम इसमें पानी डाल देते हैं जो हमने कुनकुना करके रखा है।
पानी हम अगर दाल एक कटोरी है तो पानी चार चार कटोरी रखें। बाद में अगर आपको आवश्यकता हो तो बाद में आप डाल सकते हैं। यहाँ पर हम प्रेशर कुकर में पहली सीटी तेज़ में लेंगे और बाकी की तीन सीटियाँ मध्यम आंच पे लेंगे। उसमें दाल एकदम परफेक्ट पकती है। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। दाल हमारी रेडी है, इसे आप रोटी या राइस के साथ खाइए।